टेलीकॉम सेक्टर के बाद अब रलाइंस जियो होम ब्रॉड बैंड सर्विस लाने की तैयारी में हैं वहीं भारते स्मार्टफोन बाजार में अपने कदम जमा चुकी चीनी कमपनी शयाओमी स्मार्टफोन के साथ साथ टीवी और अनिलेक्ट्रोनिक प्रॉड़क्ट देश में लाँच करने की प्लानिंग कर रही है इसे प्लानिंग के तहए तब रिलाइंस जियो और शयाओमी हाथ मिलाने की तैयारी में हैं जियो पहले भी एपल के साथ मिलकर काम कर चुकी है अब खबर है कि जियो चीनी कमपनी शयाओमी के साथ मिलकर भारत में शयाओमी स्मार्ट टीवी लांच कर सकती है ये टीवी एक्स्क्रूसिव तोर पर जियो रिटेल नेटवर्क और रिलाइन्स डिजिटल स्टूर पर बीचे जाएंगे इसके साथ ही शयायोमी अपने कई अन्य प्रोड़क्ट भी भारत में लाने की तैयारी में है इस डिल के बाद शयायोमी भारत में केवल स्मार्ट फोन ब्रांट के तोर पर नहीं रह जाएगा बलकि वो अन्य प्रोड़क्ट के लिए भी जाना जाएगा शयायोमी इंडिया और रॉलाइंस जियो के कुछ वरिष्ट अथिकारी पिछले कुछ हफ्तों से लगातार मुलाकात कर रहे हैं शयायोमी और रॉलाइंस की साचिदारी बी टूबी स्मार्ट पॉइंट और सेल की तहत होगी आपको बतादी कि जियो होम ब्रॉड़बेंड सर्विस शुरू करने वाला है और माना जारा कि शयायोमी अपना स्मार्ट टीवी भी इसी की साथ लॉंच कर सकती है इसके साथ साथ दोनों कमपनी इस साचिदारी के तहत नए स्मार्ट फोन को भी लॉंच कर सकती है TEAM NEWS NOW